कहते हैं एक शिक्षक भगवान से कम नहीं होता। कई उदाहरण हमने ऐसे भी देखे हैं जहां किसी शिक्षक के लिए सम्मान इतना होता है कि उनके छात्र उनके लिए कुछ भी कर गुजरते हैं। लेकिन ये कलयुग है और यहाँ शिक्षक सिर्फ एक प्रोफेशन बनकर रह गया है। कुछ खासकर कुछ शिक्षकों को हटा दे तो ऐसे कई शिक्षक हैं जो सम्मान देने योग्य भी नहीं रहे हैं। खासकर हमारे बिहार के सरकारी स्कूल की बात करें तो ज्यादातर शिक्षक अयोग्य ही साबित हो जाएंगे। किसी शिक्षक का काम होता है अपने छात्रों को अच्छी शिक्षा देना और गुण अवगुण के बारे में समझाना, लेकिन बिहार के ये शिक्षक अपने बुरे आचरण में इतने आगे बढ़ चुके हैं कि ये किसी छात्र को शिक्षित करने की जगह ऐसा काम करते दिख रहे हैं जो बेहद ही शर्मनाक है। ऐसा ही एक मामला छपरा का है जहां दो शिक्षक गाली गलौज करते हुए आपस में भिड़ गए हैं। शिक्षकों के बीच हुई इस लड़ाई का वीडियो सोशल मीडिया पर अब वायरल हो रहा है। तो क्या है पूरी खबर आपको हम बताते हैं। बाकी उसके पहले नमस्कार, आप Janta Junction देख रहे हैं और मैं आपके साथ वंदना, कैमरा पर्सन ओम प्रकाश के साथ। जिस स्कूल में बच्चे पढ़ने जाते हैं वहां के शिक्षक अगर आपस में ही लड़ पड़े तो फिर बच्चों को कौन संभालेगा, कौन बच्चों को बताएगा कि भाईचारा नाम का भी कोई शब्द होता है और गाली एक अपशब्द है जिसे इस्तेमाल कर किसी से बात करना एक बेहद ही घटिया काम होता है। लेकिन ये शिक्षक भला किसे बताएंगे और कैसे बताएंगे जब वो खुद ही आपस में छोटी सी बात को लेकर लड़ पड़ते हैं और इतनी गाली गलौज करने लगे कि वहां मौजूद बाकी शिक्षक भी खुद में शर्म कर वहां से जाने को मजबूर हो जाते हैं। जी हाँ, छपरा के एक सरकारी स्कूल से मामला सामने आया है जहां हम बड़े तो हम बड़े की आड़ में दो शिक्षकों के बीच झड़प हो गई है और मामला इतना बढ़ गया है कि छोटी सी लड़ाई गाली गलौज से लेकर मारपीट में बदल गई है। वहां मौजूद किसी व्यक्ति ने उनका झगड़ा तो छुड़ाना नहीं चाहा, लेकिन हाँ उसका वीडियो बनाकर सोशल मीडिया पर पोस्ट कर दिया, जिसके बाद अब सबके पास पहुंच रहा है ये वीडियो और लोग देख रहे हैं कि कैसी व्यवस्था है बिहार के सरकारी स्कूलों की, कैसे शिक्षक हैं जो खुद ही स्कूल में देर से आते हैं और अपनी गलती मानने के बजाय आपस में ही लड़ जाते हैं। मामला अमनौर प्रखंड के धोहाली क्याथल मध्य विद्यालय का है, जहां दो शिक्षकों के बीच मारपीट गाली गलौज सिर्फ इस वजह से हुई है क्योंकि उसमें से एक शिक्षक देर से स्कूल आया तो दूसरे ने उसे टोक दिया। फिर क्या था, शुरू हो गई आपस में लड़ाई। जिनके बीच ये झड़प हुआ है उनकी पहचान मोहन सिंह और मोहम्मद शहजाद के रूप में हुई है। सोचिए कैसे दोनों की लड़ाई हो रही थी और वहां मौजूद बच्चे ये तमाशा देख रहे थे। उन पर क्या कुछ असर होगा और आगे चलकर अपनी जिंदगी में वो कैसे अपने गुरु के द्वारा दिए गए ऐसे ज्ञान का इस्तेमाल करेंगे। लेकिन वहीं कुछ दिन पहले छपरा से ही एक ऐसी ऐसे विद्यालय की तस्वीर सामने आई थी जहां शिक्षकों के देर से स्कूल में आने की सजा उनके ही छात्रों ने उन्हें दिया था। अक्सर आपने देखा होगा कि शिक्षक बच्चों को अनुशासन का पाठ पढ़ाते हैं, उनको वो समय का पाबंद रहने की सीख भी देते हैं। लेकिन जब खुद शिक्षक ही समय पर स्कूल नहीं आएंगे तो बच्चे क्या करेंगे?
मजबूरन बच्चों को उन्हें अनुशासन का पाठ याद दिलाने के लिए कभी थाने में पहुंचकर उनकी शिकायत करनी पड़ती है, तो कभी शिक्षक की लेट लतीफी से परेशान बच्चे स्कूल की मेन गेट पर ताला जड़ देते हैं और उनकी देर से स्कूल आने की शिकायत लेकर थाने पहुंच जाते हैं। और कुछ ऐसा ही हुआ था बिहार के सारण जिले में, जहां मशरक प्रखंड मुख्यालय के पास स्थित स्टेशन रोड उत्क्रमित मध्य विद्यालय आश्रम में शिक्षकों की लेट लतीफी से परेशान बच्चों ने स्कूल में ताला जड़ दिया था और फिर इसके बाद सभी बच्चे एक साथ एकजुट होकर थाने पहुंच गए थे। थाना प्रभारी से शिक्षकों की शिकायत की, जिसके बाद उन्हें डांट फटकार भी लगी थी शिक्षकों को, जिसके बाद जाकर स्कूल का गेट खोला गया और शिक्षक स्कूल परिसर में गए। तो ऐसे अजीबोगरीब मामले जो सरकारी स्कूल से सामने आ ही जाते हैं, जो हर बार शिक्षा व्यवस्था और शिक्षकों पर सवाल उठाने को मजबूर कर देते हैं। अब आप ऐसे शिक्षकों को लेकर क्या कुछ अपनी राय रखना चाहते हैं, हमारे कमेंट बॉक्स में जरूर बताएं और साथ ही इस वीडियो को साझा भी करें ताकि लोगों को भी पता चल सके कि कैसे बिहार में एक तो शिक्षा व्यवस्था ठप हो चुकी है और दूसरे में जो शिक्षक हैं वो भी लेट लतीफ स्कूल पहुंचते हैं और फिर बच्चों के सामने ही लड़ाई झगड़े गाली गलौज करने लगते हैं, जिसके बाद आप सोच सकते हैं कि बच्चों पर कितना बुरा असर पड़ता होगा। आपकी क्या राय है जरूर बताएं और बाकी खबरों को जानने के लिए देखते रहे Janta Junction. धन्यवाद।